हाय फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं filmykhichdi, मैं हूं रूना आशीष और चलिए हम बात करने वाले हैं पवनदीप राजन के नए भजन की, Oum Namah Shivay शिव धुन, जो हाल ही में Musiq Pie Spiritual channel पर रिलीज किया गया है। और फ्रेंड्स, इसमें बात ये थी कि कुछ घंटों पहले बताया गया कि Pawandeep is coming out with a Shiv bhajan, और ऐसे में डेफिनेटली आप एक, एक एक्सपेक्टेशन लगाकर चलते हैं कि भाई क्या होने वाला है, क्या नया लेकर आने वाला है, क्या वो रौद्र रूप दिखाएगा, क्या वो तांडव से जुड़ा हुआ कोई भजन होगा, या फिर शिव जी के किस रूप को दिखाने वाला है ये वाला भजन। चलिए इंतजार करते हैं, देखते हैं। और सच कहूँ तो मैं मेरे Netflix वाले शूट पर जा रही थी, तब मैंने लोकल ट्रेन में बैठकर ये वाला भजन सुना है और मैं उस प्रीमियर में भी जुड़ी हुई थी। पता नहीं आप लोगों ने देखा नहीं देखा, मुझे तो मालूम नहीं, देखना नहीं आता, बट हाँ, मैं I was enjoying every bit of every word of Pawandeep who sang this bhajan beautifully. और अगर इस uh, की बात मैं करती हूँ फ्रेंड्स, तो ये गाने की डिटेल्स देना चाहूँगी। इसमें शिवधुन का जो Oum Namah Shivay ये है, singer is Pawandeep, music is Rahul Dayal, lyrics जो है वो ट्रेडिशनल हैं, ओके। और साथ ही अगर ये बात कहूँ कि ये कितने देर का है, तो इसमें कुछ दिखाया गया है छः मिनट सत्रह सेकंड का दिखाया गया है। हालांकि मुझे ऐसा लगता है कि ये वाला गाना ना एंडलेस है, ये वाला गाना आप लगातार सुनते रहना चाहेंगे। पता है क्या होता है, आप जब भगवान की स्तुति करते हैं तो भगवान उस रूप में आते हैं जिस रूप में आप उनको देखना चाहते हैं। अगर आपको लगता है, जैसे मैं ganpati की बड़ी उपासक हूँ, तो जितना भी छोटा मोटा काम कर पाती हूँ ganpati जी के लिए, उनके दस दिन के समय में जब वो हमारे घर में पधारते हैं, मतलब ऐसा है कि अगर आपको ganpati लगता है वो बाल गणेश हैं और वो इधर उधर चूहे की सवारी करके पूरी दुनिया की सैर करने निकल जाते हैं, बदमाशी करते हैं, तो गणेश जी आपके लिए वैसे होते हैं। किसी को लगता है गणेश जी अपने पिता हैं या अपने भाई हैं, तो गणेश जी वैसे हो जाते हैं। किसी को लगता है कि ganpati जो है वो विघ्नहर्ता है, तो विघ्न हर देते हैं। और मेरे लिए अगर ganpati तो खैर मेरे, मेरे लिए आराध्य है, मैं किसी पैमाने में नहीं उनको तोल पाती हूँ, मैं शब्द नहीं निकाल पाती हूँ। लेकिन अगर मैं बात करती हूँ कि भगवान शंकर मेरे लिए क्या है, तो वो गणपति बापा के पापा जी है, तो उनको वैसे सम्मान देती हूँ। <laughs> वैसे ही आ, साथ ही ये भी कहना चाहूंगी, शिव जी जो है आ, ये वो भगवान है जिन्होंने पूरी दुनिया का गरल विष जो है अपने कंठ में छुपा कर रखा था, नीलकंठेश्वर इसलिए कहा जाता है। ये सारे ही नृत्य, जितनी भी कलाएं हैं उनके दे, देवता हैं, इसलिए इन्हें नटराज कहा जाता है। ये जो है रौद्र रूप भी है, और जब रौद्र रूप में आती है, जब वो आते हैं और वो रौद्र रूप का का समा उस समय में आती आते हैं ये, तब पूरी धरती कांप उठती है, पूरा ब्रह्मांड कांप उठता है। तो मेरे लिए शिव जी ये सब कुछ है। लेकिन जब ये आप भजन सुनते हैं तब आपको लगता है कि शिव जी आपको ध्यान मग्न भी करने के लिए अग्रसर करते हैं। आप आंखें मूंद करके इस भजन को सुनते रहिए, वो शब्द आपके कानों में गूंजते हैं और अपने वो एक दिमाग में भी आपके घूमने लग जाता है कि जो omnamahshivay पवनदीप गाते हैं उसके बारे में। हालांकि मैं एक बात ये भी जानती हूँ कि हर शब्द omnamahshivay, ओम तो एक संपूर्ण सृष्टि समाये हुए है, वहीं अगर omnamahshivay की बात करते हैं तो इसका एक साइंटिफिक रीज़न भी होता है, इसका एक साइंटिफिक कारण भी होता है। कभी मौका पड़ा तो हम उसके ऊपर भी डिस्कशन करेंगे और मैं जुड़े हुए लोगों से और भी डिटेल्स निकालने की कोशिश करूंगी और आपके सामने लाने की कोशिश करूंगी। लेकिन मुझे ये लगा कि ये वाला जो omnamahshivay है, ये वाला पवनदीप ने जो है वो जो भजन गाया है वो आपको ज्ञान की ओर लेके जाता है, वो आपको ध्यान की ओर लेकर जाता है, ताकि आप शांति से बैठें, अपने मन को एकाग्र करें और समझें कि आपकी अगली जिंदगी, आपके आने वाले पड़ाव क्या होने वाले हैं। और आप इसे spiritual भी बोल सकते हैं, आप इसे रिलीजियस भी बोल सकते हैं। मैंने कहा ना, जैसा भक्त चाहे भगवान उस रूप में आपके सामने आते हैं। तो मेरे लिए ऐसा लगा कि ये वाला जो भजन है मैं सुनते सुनते ना ध्यान मग्न हो जाऊं। बहुत बहुत पवित्र फीलिंग आती है जब आप ध्यान मग्न होते हैं, आपको अपने अंदर एक अलग ऊर्जा का संचरण समझ में आता है। मेरे लिए ये वाला जो छः मिनट और सत्रह सेकंड का ये जो भजन है पवनदीप का, वो मुझे सिंपल यही लगा कि ये आपको बहुत शांत करता है और आपको ध्यान की ओर अग्रसर लेकर अग्रसर करता है, मेडिटेट करने के लिए आपको प्रोत्साहित करता है। और फ्रेंड्स, अब डेफिनेटली मुझे लगता है कि ये जो रिव्यू है इसका सेकंड पार्ट भी बनाना चाहिए, तो वो भी मैं बनाने ही वाली हूँ, उसके ऊपर मैं और काम कर रही हूँ। हुआ तो अभी नहीं तो सुबह मैं उसको अपलोड भी कर देने वाली हूँ। लेकिन यहाँ पर मैं सिंपल यही कहूँगी, Mahashivratri के समय में पवनदीप ने जो भजन गाया है ना, मेरे हिसाब से तो पवनदीप तुम्हारे ऊपर शिवजी ना खूब प्यार बरसाने वाले हैं। और अगर वो डायरेक्टली नहीं आए तब भी अपना प्यार आपके फैंस के जरिए आप पर बरसाने वाले हैं। आप ऐसे ही सुंदर सुंदर भजन गाते रहिए और भगवान भी प्रसन्न होंगे और आपके फैंस तो डेफिनेटली आपको प्यार करने के लिए बैठे ही हुए हैं। अब आप मुझे बताइए, जब आपने ये वाला भजन सुना है, omnamahshivay, ये जो शिव धुन सुनी है, तो आप लोगों को कैसा लगा, आपके मन में क्या भाव आए, जरा लिखकर बताइए। जय हिंद।